वाहि गुर्जी का खालसा शिरी वाहि गुर्जी की पते साथ संग जी आज तो आनू मैं शिरी गुरु नानक देवजी दे जनम हों दी साखी सुना लगा हां शिरी गुरु नानक देवजी दे जनम उते पिता महता कलेान दास कालू ने पिंड़ दे पंड़त हरद्याल नो खबर दिती कि मेरे कर आज इक बालग दा जनम होया है तुसी आके उस दी जनम पत्री लिखो उना दिना विच जनम पत्री लखाऊं दा रवास ही पंड़त ने किहा महता जी तुसी कार चलो मैं ना तो के आउंदा हां महता जी कार चले गए कुझ समय बाद पंड़त जी इशनान अते पाठ पुजा करके महता कालू दे कर पहुँच गए पंड़त हर्याल जी ने महता कालू नो आख्या जिस वेले एहे बालक जनमया है मिननू उस वेले दा समा दसो एवी दसो कि जदू बालक ने जनम लेया है उस वेले इसने की सबद बोलिया है पावर होया है या हस्या है इस दा पता दाईं दोलता नू होएगा दाईं दोलता नू शद्या गया पंड़त ने दाई नो पुछया दस बीबी जनम वेले बालक कि में बोला है दाई कहन लगी पंड़त जी मेरे हतों बहुत सारे बालक पैदा होय हन पर जो इस बालक दे जनम समय कृश्मा होया है वो मैं बयान ही नहीं कर सकदी इस बालग ने मिननु बड़ी हरानगी विच पा दिता है जिनने भी बच्चे जनम वेले मैं वेक्केहान सब इस संसार विच रोंदे आउंदेहान पर एहे बालगता अजीब ही है एहे जनम वेले इस तरह हस्या है जे में बड़े स्याने हस्देहान और रोया बिल्कुल नहीं पंड़ जी ने पिता कालूनु केहा महता जी इस दे जनम दा समा अते दाई दोलता दे मुताबक एहे सिट्टा निकल दा है कि बालग कोई आम बालग नहीं है एहे वड़ा शाहुकार होवेगा पंड़ ने बालग दे दर्शन कर ली बेंती किती ता दाई दोलता कहन लगी कि बच्चा आजे कुझ कंट्या दा ही है ना जुक है कमरे तो बार लियाऊना ठीक नहीं है सहते असर पै सकदा है पर पंड़ ने जिद किती अते पूरी जिम्मेदारी लई कि बालग नो कुझ नहीं होवेगा मिन्नू परोसा है मैं आपपे ही संबाल लवाँगा दाई दोलता कपड़ें विचल पेट के बालग नो बाहर पंड़ जी पास लियाई पंड़त बड़ा सूजवान सी दर्शन करदे ही निहाल हो गया अते दोवे हत जोड़ के बालग नो नमशकार किती कालू ने बेंती किती पंड़त जी बालग दा नाम रखो पंड़त ने सोच सोच के आख्या कि मैं तेरा दिना बाद इस दा नाम रखांगा अते इसनो चोला भी पवामांगे तेरा दिन पंड़त सोच विचार करदा रहा अते अपने मन अंदर हरानवी हुंदा रहा हरानगी दे नानाल खुशी विच्वी विच्दा रहा उसनों सोच आउंदी री कि एहे बालक आम बालक नहीं है एहे ता कोई समा आन ते पंड़े जी नूं पीता जी कल्यान दासने कारसद दिया अते ना रखन नी बेंती किती ता पंड़े जी ने कहा कि मेहता जी इस दा नाम असी नान क देव रखांगे पीता जी हरान होए कुझ चीर खमोश रहे सोच दे रहे डुंगी सोच विच चले गे फिर आख्या कि पंड़े जी एह ता ठीक नहीं है पंड़े जी बाबे नानक नो पचान गे सान उना पीता जी नो कहा मेहता जी आज पार्त विच हिंदू मुसलमानां दा चेडा पेया होया है संसार विच वर्न आशरम पाव उच नीच जात बादे चगडे हान नानक वली, पगंबर, गुरू, पीर, पीरांदा पीर होवेगा इसनू हिंदू मुसलमान ही नहीं पुजणगे बलकि सारी तरती, सारा संसार इसनू नमसकार करेगा हिंदू मुसलमान ग्यानी त्यानी, सिद जती, जोगी, रिशी, मुनी, सब इसदी आग्या मननगे एहे हिंदू मुसलमाना दे चगडे नू मिटावेगा इक नरिंग कारदा नाम जपावेगा इसली इसदा नाम नानक देव सही है तू चिंता ना कर पंड़ जीदिया एहे गल्ला सुनके माता पीता बहुत खोश होए पंड़ जीनू चोखी दखना दान दित्ती सरबत परिवार वीच अनंद मंगल होया सबने मिलके बदाईया दित्तिया आते लईया मठाईया वंडिया गिया सारा परिवार खोशी-खोशी बच्चे दी पालना पोशना करन लग गया